बस बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत जमीनी विवात के चलते यूवक ने चाचा को ताबर तोड गोलिया बरसा कर उतारा मौत के घार दरसत थाना सिंभावली छेतर के अनूप पूर डिवाई के रहने वाले गुलजार अपने साती के साथ कहीं जा रहे थे तब हे गुलजार पर उसके भतीजे गुलफाम ने अंदादुन्द फाइरिंग कर दी जिसमें गुलजार को चार गोली लगी गोली लगने से मौके पर ही मौत हो गई साथ ही मौजूद दूसरा व्यक्ति भी गोली लगने से घायल हो गया गोली की आवाज सुनकर गाओं के लोग मौके पर पहुँचे और घटना की सूचना गुलजार के परिवार वे पुलिस को दी गुलजार की हत्या की खबर सुनते ही परिवार में कहराम मच गया मौके की सूचना पाते ही हापुड S.P. सहित भारी पुलिस बल घटना इस्थल पर पहुंचे और शव का पंचनामा भर पोस्ट माटम के लिए भीज दिया गया और वहीं पुलिस ने घायल को अपचार के लिए अस्पताल में भरती कराया गुलजार की हत्या का कारण पारिवारिक लोगों ने जमीनी ववाद बताया है पुलिस घटना के बाद से ही आरूपी की तलाश में जुट गई है घायल चेश्मदीद द्वारा बताया गया कि मुरतक गुलजार बॉस के भतीजे गुलफाम ने गोली मारी है इस बारे में SP अभिशेक वर्मा ने यह जानकारी दी और जो चेश्मदीद के हिसाब से जुनों ने गोली मारी है उनका नाम गुलफाम है यह 22 वर्ष है मृतक जो है यह गुलफाम के सगे चाचा है इनमें परिवार में कुछ पारिवारी कारणों को ले करके आपस में रंजिश की बात सामने आ रही है सबी लोग यहां मौके पर मौजूद है और तहरीर प्रात करके अभियोग पंजिक्रित करके जो भी आवश्यक वदिकारवाई की जाएगी एवं जो वांचेत अभियोत उनकी ग्रफतारी सुनिश्यत की जाएगी अभी के लिए इतना ही आप देखते रहे ये फास्ट बाइटीव देद क्लेनिंग, डेंचर, डेंटल जोलरी, फेशिल एस्थर्थिक सर्चरी, रोट कैनाथ, फ्लैब सर्चरी की दुनिया का अनुभवी नाम, डॉक्टर पुनीत कार्टर, डॉक्टर शिवानी कार्टर, क रंध हॉस्पितल या उर्शा कॉंप्रेंस इवेश्च रहा मेरट.